आज हम देखेंगे लाप और हानी से संबन्धित कुछ मिध्याधानाएं और कुछ गल्तिया मिध्याधाना एक निम्नलिखित कथन सत्य है या असत्य पहचान ये वस्तू का विक्रैमूल्य यानि सेलिंग प्राइस या SP उसके क्रैमूल्य यानि कॉस्ट प्राइस या CP से हमेशा अधिक होता है कुछ बच्चों के मिध्याधार्णा होती है कि वस्तू का विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य से हमेशा अधिक होता है लेकिन यह गलत समझ है इसलिए option 1 गलत जवाब है वस्तू का विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य के बराबर या कम भी हो सकता है यदि SP CP से बढ़ा है तब लाब यानि प्रॉफिट होता है यदि SP CP से छोटा है तब हानी यानि लॉस होता है यदि SP बराबर CP है तब न तो लाब होता है नहीं हानी इसलिए Option 2 सही जवाब है मिध्याधारणा 2 संगीता ने कुछ खेल का सामान 2000 रुपए में खरीदा उसने यह सामान एक पाटशाला को 2500 रुपए में बेच दिया ज्याद कीजिए कि संगीता को इस व्यवहार में कितने प्रतीशत लाब हुआ कुछ बच्चे सोचते हैं कि लाब या हानी प्रतीशत वस्तो के विक्रह मूल्य पर ग्याद किये जाते हैं इसलिए वे लाब या हानी प्रतीशत निकालते समय गलत सूत्र का प्रयोग करते हैं वे लिखते हैं लाब प्रतीशत बराबर लाब पटे विक्रह मूल्य गुणा 100 इस उदहरन को हल करते समय बच्चे लाब बराबर SP रिन CP बराबर पचीस सो रुपए रिन दो हजार रुपए बराबर 500 रुपए प्राप्ट करते हैं लेकिन प्रतीशत प्राप्ट करते समय वे सूत्र इस प्रकार लिखते हैं इस सूत्र में संख्याओं को रख कर वे इसे इस प्रकार हल करते हैं। इससे उन्हें लाभ 20 प्रतिशत प्राप्त होता है जो की एक गलत जवाब है। इसलिए ऑप्षिन एक गलत जवाब है। ध्यान रहे लाभ हो या हानी वस्तो के क्रय मुल्य पर प्राप्त होती है। इसलिए आधार हमेशा क्रय मुल्य होता है। इसलिए सही सूत्र है लाभ प्रतिशत बराबर लाभ बटे क्रय मुल्य गुणा 100 बराबर 500 बटे 2000 गुणा 100 बराबर 25 प्रतिशत। इसलिए ऑप्षिन दो सही जवाब है अब चलिए कुछ गलतियां देखे सवाल एक दुकानधार 40 वस्तुएं 2800 रुपए में खरीदता है वह उन्हें 16 प्रतिशत लाब पर बेच देता है ज्यात कीजिए वस्तुओं का विक्रय मूल्य क्या होगा बच्चे सवाल में देगई जानकारी को ठीक से समझ नहीं पाते तथा वे उनका प्रयोग कैसे करना है यह भी समझ नहीं पाते इस कारण वे कुछ गलतियां करते है आईए इन्हें समझे गलती एक कुछ बच्चे सवाल को ठीक से नहीं समझते यहां 40 वस्तुओं का क्रय मूल्य दिया है लेकिन वे सोचते हैं कि 40 वस्तुओं का क्रय मूल्य बराबर 40 गुणा 2,800 रुपए बराबर 1,12,000 रुपए है यह एक गलत समझ है गलती 2 दिया गया है क्रय मूल्य बराबर 2,800 रुपए और लाब प्रतीशत बराबर 16 प्रतीशत बराबर 16 बटे 100 विक्रै मूल्य ग्याद करने के लिए क्रै मूल्य और लाब का योग किया जाता है ऐसा करने के लिए कुछ बच्चे लाब प्रतीशत को ही क्रै मूल्य में जोडते हैं इसलिए उन्हें विक्रे मूल्य बराबर 2800 रुपए धन 16 बटे 100 बराबर 2800 बराबर 2800 बटे 100 रुपए प्राप्थ होता है जो कि गलत है ध्यान रहे विक्रे मूल्य क्रे मूल्य में लाव जोड़कर प्राप्थ होता है इसलिए हमें प्रतिशत में दिये लाभ को वास्तविक लाभ में परिवर्थित करना अवश्यक है यहां 16 प्रतिशत लाभ हमें बताता है कि प्रतिएक 100 रुपए क्रैमूल्य पर 16 रुपए लाभ है इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जब क्राय मूल्य एक होगा तब लाब 16 बटे 100 रुपई होगा इस तरह से जब क्राय मूल्य 2800 रुपई होगा तब लाब होगा 16 बटे 100 गुणा 2800 रुपई यानि कि 448 रुपई इसलिए विक्रे मूल्य होगा 2800 रुपई धन 448 रुपई बराबर 3248 रुपई तो आज हमने देखी लाब और हानी से संबंधित कुछ मिध्या धार्णाय और कुछ गल्तियां opposition से सब्सक्रीं करना अरुब हमने ऊन्स तो आज होगा 열